आज मैंने कॉंगेस अध्यक्षा से मुलाकाद करी और उन्होंने बहुत शान्तिपुर तरीके से हमारी सारी बातों मुस्तुना और जो भी खत्ना करम हुआ राजिस्तान के जैपुर के अंदर उस पर विस्तार से निर्कर्चा करी है और मैं मानता हूँ कि जो मेरे सेंटिमेंट से जो मेरे भावना इतनी जो वड़ा फीडबैक था वो मैंने बहुत इत्मिनान से कॉंगेस अध्यक्षा सुने गांजी जी को बताया है और हम सब यही चाहते हैं कि हम इसी तरह मेहनत करकर 2023 का विजानसवा चुनाब जीते हैं उसकी हमको मिलकर काम करना पड़ेगा और राजिस्तान के संधर्व में जो भी निरने या जो भी डिसिजिजन लेना है वो कॉमेस पार्टी लेंगी हम सब का एक ही उद्देश है जैसे हम सब साके मिलकर राजिस्तान सही बाखी राज्यों में कॉंग्रेस पार्टी की चुनाब को जीत को सुनिश्चित करें और मुझे पूरा जाकीन है कि हम लोग अगले 12-13 महीमे में खुब मेनद करकर दुबारा कॉंग्रसी सर्टार बनाएंगे सचर आपका फोकिस राजिस्तान ही रहेगा कि आप दिल्ली आ रहे हैं मैंने कई बार कहा कई बार मैं पहले भी कह चुका हूँ कि मेरी पहली प्राथ मिखता है कि हम क्योंकि 30 साल से राजिस्तान में पात साल कॉंग्रेस, पात साल भात पकाई एक परीपादी बनिए हैं उस परिपादी को पोरना पहुत जरोरी है और मुझे पूरा बिश्वास है कि हम मैनद करकर दुबारा कॉंग्रसी सर्टार बना सकते हैं तो यह यर टेश में कॉंग्रसी सर्टा कैसे रिपीट हो पॉराइट्री की शुरूआत हो चुकी है और साथ ही शुरू होने वाली है ललन टॉप की गुजरात यात्रा गुजरात का सबसे रंगीन रूप देखने आ रही है ललन टॉप की टीम आपके शहर हम पहुँच रहे हैं वडोद राह और एमदबाद और मेरे साथ जा रहे हैं अभिनाब, कब जा रहे हैं अभिनाब? जल्दी मलाकात होगी